Good morning everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 141 है। UPPSC PCS 2023 के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है। इसकी Playlist बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 141 या आगे जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इसका, और फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं आप। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। इस टेस्ट में हम प्रैक्टिस करने वाले हैं Current Affairs के प्रश्नों पर प्लस जीएस के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न ये Polity का ही है। भारत के विधि आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक Current Affairs का मान लो इसको, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है। ठीक है, यहाँ से करंट से रिलेट करता है ये। देखिए, भारत का विधि आयोग यानी लॉ कमीशन ऑफ इंडिया, इसका प्रमुख काम है कानूनी सुधारों हेतु काम करना और परामर्श देना। और स्वतंत्र भारत का पहला विधि आयोग वर्ष 1955 में स्थापित किया गया था और भारत सरकार द्वारा गठित एक संवैधानिक निकाय है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है क्या। और न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी को बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ठीक है, प्रश्न एक लाइन में सीधे ऐसे ही पूछ सकता है या उसकी History से उठा के पूछ सकता है, पूछने के तरीके एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के जो पहला स्टेटमेंट है, पहला कथन है कि इसका प्रमुख कार्य कानूनी सुधारों हेतु काम करना और परामर्श देना, सही है। ये गलत हमको ढूंढना है। स्वतंत्र भारत का पहला विधि आयोग वर्ष 1955 में स्थापित किया गया था, ठीक है। और न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी को बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, ये भी सही है, ये गलत है। भारत का विधि आयोग यानी लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ना तो संवैधानिक है ना ही वैधानिक, तो गलत है सी। देखिए नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं और इन सभी टेस्ट का Pdf भी प्राप्त कर सकते हैं जो मिलेगा आपको पेड Telegram ग्रुप में। तो भारतीय विधि आयोग की बात करें तो ना तो यह संवैधानिक निकाय है ना ही वैधानिक, यह भारत सरकार के आदेश से गठित एक कार्यकारी निकाय है। इसका प्रमुख कार्य है कानूनी सुधारों हेतु कार्य करना, ठीक है। और स्वतंत्र भारत का पहला विधि आयोग वर्ष 1955 में स्थापित किया गया था, तीन वर्ष के कार्यकाल के लिए। यह कानून और न्याय मंत्रालय के सलाहकार निकाय के रूप में काम करता है और हाल ही में उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी को वर्ष 2020 में गठित भारत के बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो गलत स्टेटमेंट कौन सा है यहाँ? सी वाला, जो बोल रहा था कि संवैधानिक निकाय है ये। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निम्नलिखित में से किस दिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाने की मंजूरी प्रदान की? जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा बिरसा मुंडे का, बिरसा मुंडा का जन्म दिवस भी है ये, पंद्रह नवंबर को हर साल।
देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 15 नवंबर को भारत की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने के जश्न के हिस्से के रूप में बहादुर आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों को सम्मानित करने हेतु 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मंजूरी दी। अब 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। और सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण और राष्ट्रीय गौरव, वीरता और तथा आतिथ्य के भारतीय मूल्यों को बढ़ावा देने में आदिवासियों के प्रयासों को मान्यता देने हेतु हर साल जनजातीय गौरव दिवस का आयोजन किया जाएगा। और पंद्रह नवंबर को बिरसा मुंडा की जयंती भी होती है, जिन्हें पूरे भारत में आदिवासी समुदाय द्वारा भगवान के रूप में सम्मानित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट है प्रश्न। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? Reporters without borders, option number C. देखिए, हाल ही में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक के अवसर पर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक का बीसवां संस्करण प्रकाशित किया गया। ठीक है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। और यह वर्ष 2022 2002 से रिपोर्टर्स सेंस फ्रंटियर्स या रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स द्वारा प्रकाशित किया जाता है प्रत्येक वर्ष। और पत्रकारों के लिए उपलब्ध स्वतंत्रता के स्तर के अनुसार यह सूचकांक देशों और क्षेत्रों को रैंक प्रदान करता है, लेकिन यह पत्रकारिता की गुणवत्ता का संकेतक नहीं है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर पर। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में योगदान देने हेतु प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? यह नोबेल पुरस्कार उनको प्रदान किया गया था। साहित्य के क्षेत्र में, चिकित्सा मेडिसिन के क्षेत्र में, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में, भौतिकी के क्षेत्र में डॉक्टर हरगोविंद खुराना दो व्यक्ति और थे, इनके साथ दो वैज्ञानिक और थे। और यह है क्षेत्र चिकित्सा या मेडिसिन। देखिए, प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर हरगोविंद खुराना को वर्ष 1968 में चिकित्सा के क्षेत्र में रॉबर्ट डब्ल्यू हॉली और मार्शल डब्ल्यू नीरेनबर्ग के साथ संयुक्त रूप से प्रोटीन संश्लेषण में अनुवांशिक कोड और इसके कार्य की व्याख्या करने के लिए नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। तो दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाता है, मतलब बी वाला विकल्प सही है। ये इस तरह की लेक इंपॉर्टेंट है, पीसीएस की परीक्षा में पूछ लेता है। उमियम लेक निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? उमियम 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 मेघालय में है। क्यों चर्चा में रही ये लेक? देखिए, हाल ही में राइजिंग सन वाटर फेस्ट 2022 के उद्घाटन समारोह का आयोजन जो है मेघालय की उमियम झील में किया गया, ठीक है। और ये जो झील है वो मानव निर्मित है, प्राकृतिक नहीं है, और इसे बारापानी झील भी कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। संयुक्त राष्ट्र की विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट 2022 के अनुसार निम्नलिखित में से किस वर्ष तक भारत की आबादी चीन से अधिक हो जाएगी? 2030 से पहले ही हो जाएगी, 25 से ही पहले, यह अनुमान है वर्ष 2023 यानी अगले साल तक। देखिए, संयुक्त राष्ट्र की विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट 2022 के अनुसार, 2022 के संस्करण के अनुसार भारत के वर्ष 2023 में दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश चीन से आगे निकलने का अनुमान है। वर्ष 1972 में भारत की जो विकास दर थी वो थी 2.3%, जो अब घटकर 1% से भी कम हो गई है। संयुक्त राष्ट्र का जनसंख्या प्रभाग वर्ष 1951 से द्विवार्षिक रूप से विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट जो है वो प्रकाशित कर रहा है। विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट का प्रत्येक संशोधन वर्ष 1950 से शुरू होने वाले जनसंख्या संकेतकों की एक ऐतिहासिक समय श्रृंखला प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? कौन सा स्थान है? आठवां स्थान है। देखिए, जर्मन वॉच साथ में कौन है? न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा जारी रिपोर्ट जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी सी सी पी आई 2023 में भारत तिरसठ देशों या संघों की सूची में दो पायदान ऊपर चढ़कर आठवें स्थान पर आ गया, तो भारत का आठवां स्थान है। इसके कम उत्सर्जन, इसके मतलब भारत के कम उत्सर्जन और नवीकरणीय ऊर्जा के बढ़ते उपयोग के कारण भारत को यह स्थान मिला है। समग्र रैंकिंग में प्रथम तीन स्थान किसी भी देश को प्रदान नहीं किए गए। तीनों के तीनों स्थान खाली हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, क्योंकि ये देश उन मानदंडों को पूरा ही नहीं करते। ठीक है, चौथा स्थान जिसको पहला मानोगे, शुरू के तीन स्थान तो खाली हैं, चौथा स्थान है डेनमार्क का, और डेनमार्क का स्कोर है 79.61, और पांचवा स्थान है स्वीडन का, यानी दूसरे से कंपेयर कर लो इसको, ठीक है, और उसका स्कोर है तिहत्तर दशमलव दो आठ अंक। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस भारतीय सशस्त्र बल द्वारा प्रस्थान अभ्यास आयोजित किया गया? भारतीय वायुसेना, नौसेना, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल या भारतीय थल सेना? प्रस्थान अभ्यास ये एक नेवल, ठीक है, भारतीय नौसेना का अभ्यास है, इंडियन नेवी। देखिए, मुख्यालय पूर्वी नौसेना कमान के तत्वाधान में 11 से 12 अक्टूबर 2022 को कृष्णा गोदावरी बेसिन अपतटीय विकास क्षेत्र में एक अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान आयोजित किया गया और हर छः महीने में यह, हर छः महीने में आयोजित यह अभ्यास अपतटीय सुरक्षा सुनिश्चित करने हेतु महत्वपूर्ण है और इसका उद्देश्य अपतटीय रक्षा में शामिल सभी समुद्री हितधारकों के प्रयासों को एकत्रित करना है। तो इंडियन नेवी के द्वारा है यह प्रस्थान।
क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। हाल ही में भारत ने आसियान भारत विज्ञान और प्रौद्योगिकी कोष में कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर के अतिरिक्त योगदान की घोषणा की है? दस मिलियन अमेरिकी डॉलर, चार मिलियन अमेरिकी डॉलर, सात मिलियन अमेरिकी डॉलर या पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर? पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर। देखिए, भारत ने आसियान भारत विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी कोष में पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर के अतिरिक्त योगदान की घोषणा की और इस योगदान का उद्देश्य सार्वजनिक स्वास्थ्य, नवीकरणीय ऊर्जा और स्मार्ट कृषि के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ाना है। तो विकल्प डी करेक्ट हो जाएगा इसका आंसर। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। निम्नलिखित में से किस देश ने टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 का खिताब जीता? मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता है इंग्लैंड ने। ठीक है, हराया किसको है? पाकिस्तान को। फाइनल किस किस के बीच हुआ? इंग्लैंड और पाकिस्तान के। इंग्लैंड जीता, पाकिस्तान हारा। और खेला कहाँ गया ये? ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में। ठीक है, ये दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो हाल ही में संपन्न हुए मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 के फाइनल मैच में इंग्लैंड ने पाकिस्तान को पाँच विकेट से हराकर दूसरी बार टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब अपने नाम किया। ठीक है, दूसरी बार किया है। और इससे पहले इंग्लैंड वर्ष 2010 में टी ट्वेंटी चैंपियन बना था। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रकाशित मानव विकास रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत का कौन सा स्थान है? इंपॉर्टेंट है। स्थान 110, 130 वाली लाइन में ही है। ठीक है, तो चौरासीवें स्थान, तिरानवे के स्थान को हटा दीजिए, एक सौ बत्तीसवां स्थान है भारत का। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी UNDP, United Nation Development Programme द्वारा प्रकाशित मानव विकास रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत एक सौ इक्यानवे देशों में एक सौ बत्तीसवें स्थान पर है। यही स्थिति एक साल पहले की देखें, यानी वर्ष 2020 के मानव विकास सूचकांक की बात करें तो एक सौ नवासी देशों में भारत एक सौ इकतीसवें स्थान पर था। तो नया वाला स्थान एक सौ बत्तीसवां है, पुराना वाला एक सौ इकतीसवां याद रखिएगा। वैश्विक नवाचार सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? वैश्विक नवाचार सूचकांक जारी किया जाता है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा। देखिए, वैश्विक नवाचार सूचकांक विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा जारी किया जाता है और हाल ही में वैश्विक नवाचार सूचकांक 2022 रैंकिंग में भारत 132 देशों में चालीसवें स्थान पर है। ठीक है, जारी है, जारी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। हाल ही में भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान को। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर, सेवानिवृत्त हैं ये।
तो भारत सरकार ने lieutenant general, retire lieutenant general Anil Chauhan को भारत का नया चीफ ऑफ डिफेंस नियुक्त किया, तो डी आंसर हो जाएगा। देखिए अनिल चौहान जो है सैन्य मामलों के विभाग के सचिव के रूप में भी कार्य करेंगे और जनरल बिपिन रावत के निधन के बाद से सीडीएस का पद खाली था। ठीक है, अनिल चौहान आ गए हैं इस पर और अनिल चौहान देश के दूसरे सीडीएस होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। वर्ष 2020 के दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? अमिताभ बच्चन, आशा पारेख, मनोज कुमार। सी कैसे खाली हो गया? होने दो, आंसर नहीं है सी में। इसका उत्तर है Asha Parekh, option number B. देखिए, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा वर्ष 2020 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्रसिद्ध अभिनेत्री आशा पारेख को दिया गया और यह पुरस्कार नई दिल्ली में आयोजित होने वाले अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह के दौरान प्रदान किया गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया गया है? भारत, स्पेन, चीन, जापान। चीन में तो कोरोना चल रहा है, क्या ही होगा वहाँ पर। और स्पेन भी इसका आंसर नहीं है, इसका आंसर जापान भी नहीं है, इसका आंसर है भारत। फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप 2022 का आयोजन भारत के कलिंग स्टेडियम में किया गया, भुवनेश्वर में। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। ये प्रश्न है मॉडर्न हिस्ट्री का। निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम के रूप में जाना जाता है? साइमन कमीशन 1927, मार्ले मिंटो सुधार 1909, रॉलेट एक्ट 1919 का या भारत शासन अधिनियम 1935 का? इसका उत्तर मार्ले मिंटो नहीं है, इसका उत्तर 1935 का अधिनियम नहीं है। बताइए, रॉलेट एक्ट या साइमन कमीशन? रॉलेट एक्ट या साइमन कमीशन? Rowlatt act. अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम आमतौर पर रॉलेट एक्ट 1919 के रूप में जाना जाता है। कई बार प्रश्न बनाया हमने इस पर और एग्जाम में भी बहुत पूछते हैं इसको। काला कानून वो कहते थे इसको, ठीक है। बिना दलील, बिना अपील, बिना वकील का ये था कानून। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस आयोग को के संथानम की अध्यक्षता वाली भ्रष्टाचार निरोधक समिति की सिफारिशों पर स्थापित किया गया? कौन सा है इसमें? राष्ट्रीय ज्ञान आयोग, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, राज्य पुनर्गठन आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी CVC, central vigilance commission. D. तो केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को सरकार द्वारा फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ में के संथानम की अध्यक्षता वाली भ्रष्टाचार निरोधक समिति की सिफारिश पर स्थापित किया गया था और संसद द्वारा अधिनियमित केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003 द्वारा इसे सांविधिक दर्जा प्रदान किया गया। डी करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। हाल ही में किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में मनाने हेतु संयुक्त राष्ट्र महासभा ने भारत के प्रायोजित प्रस्ताव की सर्वसम्मति से मंजूरी प्रदान की? 2025 में, 22 में, 24, 23। अगला ही वर्ष है अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष, वर्ष 2023। देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित करने के भारत द्वारा प्रायोजित प्रस्ताव का सर्वसम्मति से अनुमोदन कर दिया है और इस प्रस्ताव का उद्देश्य बाजरे के लाभ या फायदों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। क्वेश्चन नंबर 19 पर आ जाइए। ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी का सवाल है, इंपॉर्टेंट है ये। निम्नलिखित में से किन देशों की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगती है? जितने भी सागर हैं, कैस्पियन सागर, काला सागर, भूमध्य सागर, लाल सागर, एरल सागर, तो ये सागर कौन-कौन से देशों के साथ सीमा बनाते हैं, ये बहुत पूछते हैं एग्जाम में। तो तारीख इसकी ट्रिक है, कई बार बताया है, यानी रूस भी है इसमें, अजरबैजान भी है इसमें, तुर्कमेनिस्तान भी है इसमें, ईरान भी है, कजाकिस्तान भी है, और नहीं है तो क्या है, इजराइल नहीं है। इजराइल, इजराइल लगता है भूमध्य सागर से। तो कैस्पियन सागर की सीमा पाँच तटीय देशों के साथ लगती है, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, रूस, ईरान और कजाकिस्तान। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर, अंतिम सवाल है ये, और ये प्रश्न है History. निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने हूणों को पराजित किया था? बहुत पूछते हैं इस प्रश्न को, हर एग्जाम में पूछा गया होगा, ठीक है, डी ग्रुप से लेकर ए ग्रुप तक। और इसका उत्तर है स्कंदगुप्त, ऑप्शन नंबर ए। तो कुमारगुप्त के उत्तराधिकारी स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था, तो विकल्प ए करेक्ट है यहाँ पर। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। इन सभी टेस्ट का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं पेड Telegram ग्रुप से जुड़कर, ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप कर दीजिए। धन्यवाद।